साथियों नमस्कार, मैं हूँ नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. आप देश के किसी भी हिस्से में हो, आमतौर पर अगर कोई जागरूक व्यक्ति है तो इस बात की चर्चा करते हुए मिलता है कि युवाओं से और चुनावों से मुद्दे पूरी तरीके से गायब होते जा रहे हैं। लोग इस बात को समझने को तैयार क्यों नहीं हैं कि देश की अर्थव्यवस्था चौपट होने से उनके रोजगार पर संकट आएगा, उनकी रोजी रोटी पर संकट आएगा, उनकी नौकरियों पर संकट आएगा। लेकिन इस मामले में वो विलेन बताने की कोशिश करते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी पार्टी यानी कि भारतीय जनता पार्टी को। लेकिन मेरी नज़र में सबसे बड़ा छुपा हुआ विलेन है मीडिया, जो अपने आप को तथाकथित मुख्यधारा का मीडिया कहता है, वो गोदी मीडिया बन करके देश से मुद्दे खत्म करता चला जा रहा है। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि भारतीय जनता पार्टी एक पार्टी है और पार्टी होने के नाते वो ये समझती है कि उसकी पहली प्रायोरिटी ये है कि उसको एन के एन प्रकार सत्ता में बने रहना है। अगर इस देश के लोग राम मंदिर के नाम पर अपने मुद्दों को भूलते हैं तो भारतीय जनता पार्टी को लगता है कि उसको अन्य मुद्दों की बात करके, जैसे भारत पाकिस्तान, हिंदू मुस्लिम की बात करके, भारत और चीन की बात करके, सैनिकों के सम्मान और शौर्य की बात करके अगर वोट मिलता है तो एज ए पार्टी वो अपने हित में बिल्कुल ठीक कर रही है। लेकिन मीडिया की ये जिम्मेदारी होती है कि वो लोगों को बताए कि इस समय भारत की स्थिति क्या है, अर्थव्यवस्था की स्थिति क्या है, रोजगार की स्थिति क्या है, नौकरियों की स्थिति क्या है, किसानों की आत्महत्या करने का रेशियो क्या है। लेकिन गोदी मीडिया ने पूरी तरीके से इन मुद्दों से लोगों को भटका करके नए नए मुद्दे क्रिएट करती है। इस समय आप कोई भी चैनल खोल करके देख लीजिए, उसमें सबसे बड़ा मुद्दा बताया जा रहा है बगदादी की मौत। उसी बगदादी की मौत जिसको अभी से पहले तकरीबन पांच बार ये भारतीय मीडिया पहले ही मार चुका है। कि मैं गोदी मीडिया को सबसे बड़ा विलेन इसलिए मानता हूं कि अगर भारतीय जनता पार्टी का नेता कोई बात कहते हैं तो उसको पार्टी के तौर पर देखा जाएगा, कांग्रेस का नेता अगर कोई बात कहता है तो उसको विपक्षी दल के तौर पर देखा जाएगा। लेकिन ये गोदी मीडिया अगर कोई बात कहती है तो भारतीय जनमानस में आज भी माना जाता है कि मीडिया अगर कोई बात कह रही है तो वो ऑथेंटिक है। लेकिन इस मीडिया ने लोगों के दिमाग को इस तरीके से ब्लॉक करके रखा हुआ है कि जिस एजेंडे को वो लोगों के सामने लेकर आना चाहती है उसको बताती है कि खबर है, बाकी चीजों को लोगों के दिमाग से गायब कर देती है। एक उदाहरण मैं आपको बताता हूं, आपके दिमाग में यह बहुत अच्छे से बैठाल दिया गया है कि दिल्ली में कांग्रेस के समय में जितने भी स्मारक बने वो जगह की भी बर्बादी थी, धन की भी बर्बादी थी। वैसे ही आपके दिमाग में बैठाल दिया गया कि मायावती ने नोएडा से लेकर लखनऊ में जितने पार्क बनवाए, जितनी मूर्तियां लगवाई, देश में सबसे ज्यादा किसी सरकार ने अगर धन का अपव्यय किया तो वो मायावती ने किया। उसी बीच में गोदी मीडिया ने एक खबर को फर्जी तरीके से लोगों के सामने लाया कि सुप्रीम कोर्ट ने मायावती से कहा है कि सारे पैसा आप वापस कर दीजिए, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट तौर पर कहा था कि हमने एक सुझाव दिया है, हमने कोई निर्णय या आदेश नहीं दिया है। वैसे ही इस गोदी मीडिया ने आपके मन में बैठाल दिया कि अखिलेश की जितनी भी परियोजनाएं थीं, चाहे वो गोमती रिवर फ्रंट की परियोजना हो, चाहे वो अन्य पार्क बनाने की परियोजना हो, या ये सारी फिजूल खर्ची थी। लेकिन इसी गोदी मीडिया की साजिशपन देखिए कि वो इस बात पर चर्चा नहीं करता है कि कुंभ मेले पर 4236 करोड़ अगर योगी सरकार ने खर्च कर दिया तो ये क्या आपके अपने टैक्स का पैसा नहीं था? अगर योगी सरकार ये पैसा खर्च कर रही है तो क्या योगी अपनी व्यक्तिगत जमीन को जुतवा करके उस जमीन से पैसे कमा करके खर्च कर रहे हैं? ये भी हमारे और आपका पैसा है। ये गोदी मीडिया आपको सोचने ही नहीं दे सकती कि दीपावली पे नाम पर, दीपोत्सव के नाम पर अयोध्या में 133 करोड़ रुपए खर्च कर दिए गए। पिछले बार का जो बजट रखा गया था उससे इस बार पांच गुना छह गुना ज्यादा बजट रखा गया। मैं इसमें योगी को दोष नहीं दूंगा, क्योंकि योगी को पता है कि उनको विकास के नाम पर, उनको नौकरी देने के नाम पर, रोजगार के नाम पर, आरक्षण के नाम पर ये मूर्ख लोग वोट नहीं देते हैं। उनको धर्म की अफीम के नाम पर वोट मिलता है तो बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। लेकिन गोदी मीडिया की और हमारी आपकी क्या जिम्मेदारी बनती है? अगर गोदी मीडिया विरोध नहीं करती है तो क्या आपको समझ में नहीं आ रहा है कि यह वही उत्तर प्रदेश है जिसमें तमाम सारे लोगों की कहा जाता है होमगार्ड्स को कि 25,000 होमगार्ड्स को हम नौकरी से निकाल देंगे क्योंकि हमारे पास सैलरी देने को पैसा नहीं है। ये वही उत्तर प्रदेश है जिसमें किसान आत्महत्या कर लेते हैं। ये वही उत्तर प्रदेश है जिसमें पेयजल समस्या के नाम पर सरकारें रोना रोती हैं कि हमारे पास पैसे नहीं हैं। तमाम सारे विभागों में जब आप विकास के नाम पर उनसे कहते हैं कि हमारे यहाँ की सड़कें क्यों नहीं बनी, तो बताया जाता है कि बजट पूरा नहीं आया है। ये वही उत्तर प्रदेश है जहां पैरामेडिकल कर्मचारियों को तीन महीने से वेतन नहीं मिला है। ये वही उत्तर प्रदेश है जहां कर्मचारी कल्याण निगम को इसलिए बंद किया जा रहा है कि ग्यारह महीने से वहां के कर्मचारियों को सैलरी नहीं दी जा रही है। ऐसे ही पूरे देश में तमाम सारे हम ऐसे मामले देखते हैं। सरकार कहती है कि हम कर्मचारियों को पेंशन नहीं दे सकते क्योंकि इसमें बहुत खर्चा आएगा, लेकिन धर्म के नाम पर खर्च करने के लिए उनके पास हजारों हजार करोड़ आ जाते हैं। यही उत्तर प्रदेश है जहां बेसिक शिक्षा के कक्षा छह से लेकर आठ तक के बच्चों को अपनी पाठ्य पुस्तकों का इंतजार है। बेसिक शिक्षा परिषद का कहना है कि हमारे पास पर्याप्त बजट नहीं है, इसलिए हम किताबें नहीं छपवा पाए। सोच लीजिए कि उस उत्तर प्रदेश में धर्म के नाम पर, चूंकि आप धर्म की अफीम खाए हुए हैं, लगातार आपका पैसा, टैक्स पेयर्स का पैसा किस तरीके से धार्मिक आयोजनों के नाम पर खर्च किया जा रहा है। मूलभूत बात यह है कि अयोध्या में 133 करोड़ रुपए जो आपने केवल दीपक जलाने के नाम पर आधे घंटे के कार्यक्रम पर खर्च कर दिए, केवल दिखावे के नाम पर, उस एक 133 करोड़ रुपए से अगर अयोध्या के बुनियादी ढांचे को ठीक करने की कोशिश की जाती तो अयोध्या जो विकास की बाट जो रहा है उसकी कुछ स्थिति ठीक होती। जब मैं पहली बार अयोध्या गया, स्टेशन पर उतरा, तो आप खुद जाकर के महसूस कर लीजिए कि पूरे अयोध्या में गंदगी का आलम पसरा हुआ है। अयोध्या स्टेशन से जैसे ही बाहर आप निकलते हैं, आपको जानवरों का गोबर और बड़ी संख्या में जानवर इकट्ठे मिल जाएंगे। आप जिस भी किसी रास्ते पर जाएंगे, चाहे वो राम मंदिर वाला रास्ता हो या अन्य रास्ता, आपको दिख जाएगा कि अयोध्या में मूलभूत जरूरतों का भी विकास नहीं हो पाया है। लेकिन सरकारों को पता है कि उनको वोट उस विकास से नहीं मिलना है, उनको वोट लोगों को इसी तरीके से मूर्ख बनाने के नाम पर मिलना है।
सरदार पटेल की मूर्ति के नाम पर तीन हज़ार करोड़ खर्च करने वाली इस सरकार के भक्तों से जब आप पूछते हैं, क्या सरदार पटेल की मूर्ति बनने से रोज़गार आ जाएगा, क्या वहाँ के जो आदिवासी हैं उनकी जल समस्या खत्म हो जाएगी, तमाम सारे आदिवासियों से ज़मीन छीन करके सरदार पटेल की मूर्ति के नाम पर उनको विस्थापित कर दिया गया, जबकि वो सरदार पटेल कहते थे अपने जीते जी कि आदिवासी ही इस देश के सच्चे नागरिक हैं, क्योंकि उन्होंने ही इस देश की संपदा की रक्षा करने में अपने प्राणों की आहुति दे दी है। उसी सरदार पटेल की मूर्ति के नाम पर तमाम सारे आदिवासियों को विस्थापित कर दिया गया। अगर बसपा और सपा द्वारा मूर्तियाँ और पार्क बनवाना पैसे का अपव्यय है, तो निश्चित तौर पर सरदार पटेल की मूर्ति बनवाना और ये घोषणा करना कि अयोध्या में विश्व की सबसे ऊंची राम की मूर्ति बनवाई बनवाई जाएगी, ये भी मेरी नज़र में अपव्यय है। मैं इस मीडिया से सीधे सीधे अपील करना चाहता हूँ कि दोगले चरित्र को छोड़िए, लोगों को उनकी वास्तविक समस्याएँ और वास्तविक परेशानियों से रूबरू कराइए। पाकिस्तान को उसके हाल पर छोड़ दीजिए कि पाकिस्तान बर्बाद हो रहा है या आबाद हो रहा है। अपने देश के लोगों को स्थिति बताइए और ये बताने की कोशिश करिए कि अर्थव्यवस्था चौपट होने से इस देश के लोगों को कितना नुकसान होगा। देखते रहिए National Janmat, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।
दोस्तों, अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उस बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें जिससे जो मेरे न्यू वीडियो हैं वो आप।